हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल MS ITI JOB पे। तो हम आप लोग के साथ फिर से जुड़ चुके हैं एक नए campus placement के साथ। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो hero motors Crops Haridwar और उत्तराखंड प्लांट की तरफ से जो है campus placement का आयोजन होने जा रहा है। तो कैंपस दिनांक की अगर बात कर लें तो 2 और 3 मार्च को जो है इस campus placement को लगाया जा रहा है। तो मैं आप लोग को बता दूं तो government ITI college Jaunpur और government ITI collage Azamgarh Uttar Pradesh में जो है इस कैंपस को दो जगह पे दो डेट में जो है लगाया जा रहा है। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि इस campus placement में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया, क्या एज लिमिट, क्या क्वालिफिकेशंस के साथ जो है कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को इस campus placement से रिलेटेड इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो का लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि जो भी कैंडिडेट अभी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ वीडियो, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, ताकि जो भी ज़रूरतमंद है, जिनको जॉब की नीड है और जो लोग जॉब करना चाहते हैं उनके पास जो है वीडियो का नोटिफिकेशन जा सके और वो लोग भी कैंपस अटेंड कर जो है जॉब पा सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ओपन कैंपस सिलेक्शंस के माध्यम से जो है महिलाओं, महिला और पुरुष दोनों अभ्यर्थियों के लिए जो है ये campus placement लगाया जा रहा है। तो दुनिया की सबसे बड़ी टू व्हीलर मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी hero motors Crops, जिसके दो प्लांट है हरिद्वार और उत्तराखंड में, दोनों प्लांट के लिए जो है campus placement का आयोजन होने जा रहा है। तो कैंपस सिलेक्शन परीक्षा स्थल की अगर बात करें तो government ITI college Azamgarh district Azamgarh Uttar Pradesh में जो है इस campus placement को लगाया जा रहा है, जिसमें आजमगढ़ से सटे हुए जितने भी जिले हैं 100 किलोमीटर के रेंज में वो लोग के कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसमें लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के माध्यम से आईटीआई पास आउट कैंडिडेटों का जो है सिलेक्शन किए जाएंगे। तो 2 मार्च को जो है government ITI college Azamgarh में जो है इस campus placement को लगाया जा रहा है। क्राइटेरिया की बात कर लें तो 2020 से लेकर 2022 तक के जो है आईटीआई पास आउट कैंडिडेटों को इसमें लिया जाएगा। 18 से 26 साल आपका एज लिमिट रहेगा। 10वीं के साथ साथ जो है आपका आईटीआई, एनसीबीटी और एससीबीटी से होना आवश्यक है। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेज से जो है आईटीआई पास आउट कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ट्रेड मेंशंस की बात करें तो fitter, turner, welder, machinist, motor mechanic, diesel mechanic, tractor mechanic, electrician के कैंडिडेट जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सीटीसी सैलरी आपको उन्नीस हज़ार छः सौ बासठ रुपये दी जाएगी। इन हैंड जो आपको चौदह हज़ार के समथिंग जो है आपको पी एफ एस आई और अदर्स बेनिफिट्स जैसे कैंटीन की फैसिलिटीज़ के कटौती के बाद जो है आपको इन हैंड मिलने वाला है चौदह हज़ार सैलरी। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो इसमें canteen, uniform, safety shoes, medical insurance की व्यवस्था फ्री ऑफ कॉस्ट जो है जो कंपनी की तरफ से आपको प्रोवाइड की जाएगी। और सबसे बड़ी बात रहने वाला है कि इस कंपनी में जो है आपको एक साल के लिए जो है रखा जाएगा। एक साल के बाद आपको टर्मिनेट कर दिया जाएगा, एक्सपीरियंस लेटर आपको प्रोवाइड की जाएगी और उसके बाद जो है अगर आपको दोबारा बुलाया जाता है तो आपको परमानेंट होने के भी चांसेस प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जो भी कैंडिडेट इच्छुक हैं इस campus placement को अटेंड करना चाहते हैं तो 2 मार्च को government ITI college Azamgarh Uttar Pradesh में जाके पार्टिसिपेट करने होंगे, जिसके लिए कॉन्टैक्ट नंबर आपको प्रोवाइड किए गए हैं। कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करके जानकारी ले सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो इस campus placement में जो आपको डॉक्यूमेंट ले जाने हैं वो दसवीं, ITI, Covid vaccination, Aadhaar card, PAN card और साथ ही साथ इसमें Covid vaccination certificate, passport size photo, passbook और साथ ही साथ इसमें जो है आपको ओरिजिनल्स और सभी के दो दो सेट जीरेक्स कॉपी के साथ जो है आपको इस campus placement को अटेंड करने के लिए जाने होंगे। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि दूसरा campus placement जो है किस डेट में कहाँ पे लगाया जा रहा है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसमें भी महिला और पुरुष दोनों लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इस campus placement का भी आपका क्राइटेरिया और जो भी आपका सिलेक्शन प्रोसेस है सेम रहने वाला है। केवल इसका आपको आयोजन जो रहेगा, आपका आयोजन इसमें government ITI college Siddiqpur Jaunpur district Jaunpur Uttar Pradesh में किया जाएगा। तो जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज पे इस campus placement का आयोजन 3 मार्च को आयोजित किया जा रहा है, जिसमें आपको पार्टिसिपेट करने के लिए जो है सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता रखा हूँ, क्राइटेरिया सेम रहेगा और साथ ही साथ इसमें आपका जो है कॉन्टैक्ट नंबर चेंज रहेगा, जिसके लिए आपको कॉन्टैक्ट नंबर नीचे प्रोवाइड किया गया है। तो दोस्तों 3 मार्च को आपका जौनपुर में और 2 मार्च को azamgarh Uttar Pradesh में जो है दो campus placement और साथ ही साथ एक और campus placement 1 तारीख को सुल्तानपुर में लगने जा रहा है गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज पे। तो तीनों campus placement 1, 2 और 3 तीनों लगातार campus placement रहने वाला है। तो जितने भी पूर्वांचल सहित azamgarh के करीब और जौनपुर से सटे हुए 100 किलोमीटर रेंज के जितने भी ज़िले हैं और उनके कैंडिडेट अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उन ज़िलों के, तो आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट जो है इसमें जाके campus placement को अटेंड करके आप जो है जॉब पा सकते हैं। तो आप लोग जाके इसमें पार्टिसिपेट करें। कोई भी डाउट्स आपके मन में अगर चल रहे हों तो आप कमेंट जरूर करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। और ऐसे ही लेटेस्ट campus placement की जानकारी के लिए एक बार हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों हम फिर मिलेंगे एक नए रिक्वायरमेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।